हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक. कई बार हम लोगों को ऐसे सेंटेंस बोलने पड़ते हैं जैसे जितना पढ़ना है पढ़ लो, जितना लिखना है लिख लो, जितना खेलना है खेल लो, जितना हंसना है हंस लो। तो इस प्रकार के सेंटेंस को English में कैसे बोलें, इसे बोलने के लिए हमें किस आ, कौन से स्ट्रक्चर का यूज़ करना होगा, तो आज की वीडियो में हम लोग इसी के बारे में सीखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम लोग स्ट्रक्चर देख लेते हैं कि इसे बनाने के लिए हमें कौन सा स्ट्रक्चर का यूज़ करना होगा। तो सबसे पहले हमें वर्ब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखनी पड़ेगी, फिर उसके बाद लिखना है हमें एज मच एज, फिर उसके बाद हमें लिखना है यू वांट, यू वांट. तो चलिए हम लोग इसे और अच्छे तरीके से सीखने के लिए हम लोग सेंटेंस को एक एक करके ट्रांसलेट करते हैं। तो आज का हमारा पहला सेंटेंस दिया हुआ है जितना पढ़ना है पढ़ लो। तो इसे हम लोग English में बोलेंगे study as much as you want, study as much as you want. अगला सेंटेंस हमारा है जितना खेलना है खेल लो। तो इसे हम लोग English में बोलेंगे play as much as you want, play as much as you want. Next sentence हमारा है जितना हंसना है हंस लो। तो इसे हम लोग English में बोलेंगे laugh as you as much as you want, laugh as much as you want. Next sentence हमारा है जितना खाना है खा लो। तो इसे हम लोग English में बोलेंगे eat as much as you want, eat as much as you want. तो तो देखिए कितनी आसानी से हम लोग सारे सेंटेंस को एक एक करके ट्रांसलेट कर चुके हैं, हम लोग एक एक करके सीख चुके हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और शेयर भी ज़रूर कर दीजिए। अगर आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड की जाए तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।